बुद्ध तेरे कितने नाम। बुद्ध से पहले जो बुद्ध के नाम थे वो बुद्ध के नामों में नहीं आते, क्योंकि बुद्ध के नाम सारे के सारे गुणवाचक हैं और बुद्ध से पहले जो नाम था वो व्यक्तिवाचक था। तो सबसे पहले जो पहला नाम था उस पर चर्चा करते हैं, सिद्धत्थ गौतम। सिद्धत्थ का मतलब होता है सिद्ध माने सफल और अर्थ माने अर्थ को, यानी जो अपने अर्थ को, अर्थ को सफल कर देता हो उसको सिद्धत्थ बोलते हैं। और जो गौतम शब्द है वो एक मात्रा का है। गौतम उनका जो कुल का गोत्र है, कुल की लाइनेज है, जो कुल के नाम का सिंबल है, उसको गौतम से बोलते हैं। तो उनका नाम सिद्धत्थ गौतम। और सिद्धत्थ को अगर निकनेम में बदला जाए तो उस समय के हिसाब से सिद्धू बोला जा सकता है। सिद्धू का मतलब है जो सफल कर चुका है, यानी जिसने सफल कर लिया है। तो निकनेम में आप सिद्धू बोल सकते हैं। हालांकि कहीं निकनेम का जिक्र है नहीं किसी साहित्य में, पर पंजाब के अंदर जो सिद्धू शब्द है बहुत ज़्यादा चलता है और पंजाब और अफगानिस्तान तक जो धम्म है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, पूरे ईरान तक धम्म था। इसलिए सिद्धू नाम वहाँ होने की वजह से सिद्धत्थ और सिद्धू मैच करते हैं और ऊ की मात्रा से वो बन जाता है जिस व्यक्ति का नाम होता है। तो सिद्धत्थ गौतम उनका नाम था। इसके बाद अगली कड़ी में हम बताएंगे कि समण गौतम या श्रमण गौतम, उनका नाम, जो असली नाम जो पुकारा जाता था, उसका क्या अर्थ है, क्या अर्थ है। संघं नमामि।